तो दोस्तों, आत्मनिर्भर भारत को मिला और एक बड़ा मजबूती, और ये मजबूती है Main Battle Tank के क्षेत्र में। रिपोर्टों के मुताबिक कल मतलब गुरुवार के दिन Ministry of Defence के द्वारा 118 Arjun mark 1A main battle टैंकों को खरीदने के लिए कॉन्ट्रैक्ट को सील कर लिया गया। रिपोर्टों में यह भी जानकारी दिया जा रहा है कि इंडियन आर्म फोर्सेस को मजबूत करने के लिए जिन टैंकों को खरीदा जा रहा है उसका लागत करीबन सात हजार पाँच सौ तेईस करोड़ रुपया है। और Arjun mark 1A टैंकों के लिए Defence Ministry और Heavy Vehicle Factory Avadi Chennai में समझौता हुआ है। दोस्तों, मेक इन इंडिया और आत्मनिर्भर भारत जैसे संकल्प के लिए ये Main Battle Tank के कॉन्ट्रैक्ट काफी अधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये एक स्वदेशी निर्मित ऐसा टैंक है जो fire power, mobility और survivability के लिए पहचाना जाता है। Arjun mark 1A टैंकों को अगर देखा जाए तो ये Arjun mark 1 tank की तुलना में अधिक अपग्रेडेड और ताकतवर टैंक है, जिसमें बहत्तर नए इंप्रूवमेंटों को जोड़ा गया है और साथ में पहले के तुलना में काफी अधिक गुना इंडिजीनियस कंटेंट का इस्तेमाल किया गया है। दोस्तों, Indian Army के लिए खरीदे जाने वाले 118 टैंक के डील को सील करने के बाद Ministry of Defence के तरफ से भी इसे लेकर जानकारी दिया गया है। Ministry of Defence के द्वारा एक स्टेटमेंट में बताया गया है कि कैसे Heavy Vehicle Factory Avadi Chennai और Ministry of Defence के बीच में इन कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर हस्ताक्षर किया गया और इसका लागत के बारे में भी जानकारी दिया गया है। इवन इसके अलावा टैंकों के कुछ खासियतों के बारे में भी Ministry of Defence की तरफ से अपने जानकारी में बताया गया है, जिसके मुताबिक ये जो टैंक है इसमें पहले के तुलना में काफी अधिक एक्यूरेट और सुपीरियर fire power है। Even all terrain mobility facility भी है और ये मल्टी लेयर प्रोटेक्शन से लैस है। दोस्तों, इस तरीके के प्रोजेक्ट की वजह से इंडिया में जॉब के भी एक बहुत बड़ा क्रिएशन का बात कहा जा रहा है, जिसके मुताबिक ऐसे टैंकों के प्रोडक्शन के लिए Heavy Vehicle Factory के साथ करीबन 200 अन्य वेंडर्स जिसमें एमएसएमई शामिल है वो काम करेंगे और ये टैंक के डील डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप में करीबन 8000 नया जॉब क्रिएट करेगा। कुल मिला के इस तरीके के टैंक के प्रोजेक्ट जहां पे इंडिजनाइजेशन को मजबूत कर रहा है तो वहीं पे भारत के भविष्य के टैंक को भी तैयार होने का रास्ता क्लियर कर रहा है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।